युविका अपनी सास मीनाक्षी और ससुर महेंद्र के साथ रहती है। उसका पति अरविंद दूसरे शहर में नौकरी पर होता है और हाल फिलहाल में ही उसका देवर आयुष सालों बाद घर लौटता है। ये ले बेटा, और खा। अरे बस माँ, अब तक तुमने मुझे कितने रसगुल्ले खिलाए हैं और इन्हें खाकर तो मुझे ऐसे लग रहा है कि अब तो मैं एक रसगुल्ला ही बन जाऊंगा। <laughs> अरे सात साल बाद आया है तू घर पर, अपने मामा के पास पढ़ाई करने गया था और आज इतने सालों बाद तू अपने घर पर आया है, तो इतना खाना तो बनता ही है ना। हाँ पापा, वो तो है, लेकिन वहां पर मुझे आप लोगों की बहुत याद आई। और भाभी, आप वीडियो कॉल पर तो सुंदर दिखती ही थी, लेकिन असल में तो आप उससे भी ज्यादा सुंदर हो। शुक्रिया देवर जी। वैसे मैंने सुना है कि आपको नई जॉब लगी है, ये सच है क्या? हाँ भाभी। अरे वाह देवर जी, बधाई हो। सभी बहुत खुश होते हैं। आयुष के घर के सामने यशराज का घर होता है, जो अपनी बीवी स्वर्णा, बूढ़ी माँ और बेटी संजना के साथ रहता है। इधर आयुष के आते ही घर में एक रौनक छा जाती है और उसकी अपनी भाभी के साथ बहुत बनती है। फिर एक दिन जब वो छत पर जाता है, तब सामने संजना भी छत पर मौजूद होती है और वो दोनों एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगते हैं। देवर जी, क्या चल रहा है? चलिए खाना खाने नीचे चलिए। हम्म, हाँ भाभी। वैसे भाभी, आप मुझे ये देवर जी कहकर मत पुकारिए, क्योंकि मैं आपके छोटे भाई जैसा हूँ। आप मुझे आयुष कहकर ही पुकारा कीजिए। अच्छा ठीक है बाबा, अब चलो। फिर एक दिन जब संजना टैक्सी में घर पर आती है, तभी उसके पास टैक्सी ड्राइवर को देने के लिए पैसे ही नहीं होते। ओफो, अब मैं क्या करूं? मेरे पास तो कुछ पैसे ही नहीं बचे। तभी वहां पर आयुष आता है। ये लो संजना, ये पैसे उसे दे दो। उतने में वहां पर यशराज भी घर के बाहर आता है। कोई जरूरत नहीं है, हम तुम्हारी तरह गरीब नहीं है। ये लो, ये पैसे रख लो। और हाँ, अभी तो तुमने संजना से बात कर ली, लेकिन आइंदा से बिल्कुल भी मत करना। और टीचर कहीं का। हम्म, यशराज, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे से इस तरह बात करने की? अरे गरीब किसे कहा तूने, और खुद को इतना अमीर समझता है ना, तो निकल जाए यहाँ से। क्यों रहता है इस मोहल्ले में? महेंद्र, अपनी औकात में रहकर बात कर मुझसे। अरे तू भी अपनी औकात में रहकर बात कर। मेरे बेटे ने तेरी बेटी की मदद करनी चाहिए और तू उसे ही सुना रहा है। मेरा माथा गरम मत कर, समझ गया ना? पापा, रहने दीजिए ना, आप चलिए अंदर चलिए। अरे क्या कहा तूने, धमकी दे रहा है क्या मुझे? बोल क्या कर लेगा, बोल ना। पापा रहने दो ना पापा। यशराज अंकल प्लीज शांत हो जाइए। आयुष और संजना दोनों अपने अपने पिता को शांत करके उन्हें घर के अंदर लेकर जाते हैं और रात में, भाभी बचपन में तो मुझे इतना कुछ समझ में नहीं आता था, लेकिन बस इतना पता था कि मैं और संजना एक दूसरे के साथ दिन भर खेला करते थे। फिर अचानक से पापा और यशराज अंकल के बीच में कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद से वो दोनों एक दूसरे के दुश्मन ही बन गए और आज इतने साल बीत गए, लेकिन आज तक कोई ये पता ही नहीं कर पाया कि आखिर उन दोनों में इतनी दुश्मनी क्यों है। हाँ आयुष, अरे माँ जी और पापा जी यशराज अंकल के घर की तरफ तो देखते भी नहीं। मैं तो यहाँ बस छह महीने से रह रही हूँ, लेकिन मुझे भी अब तक पता नहीं चला कि आखिर इन दोनों के बीच में क्या हुआ है। आज शाम को मैंने झगड़े के बाद फिर एक बार माँ और पापा से ये सवाल किया था कि आखिर क्या हुआ था, लेकिन उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया और बस यशराज अंकल के लिए गुस्सा जताते रहे। खैर देखो आयुष, जो भी हुआ हो, लेकिन तुम इन सब में मत पड़ो। तुम्हारे भैया ने भी मुझे यही कहा है और अब तुम्हें भी इतनी अच्छी नौकरी मिली है, इसीलिए तुम बस अपने करियर पर फोकस करो। हाँ भाभी, आपने सही कहा। वही दूसरी तरफ यशराज के घर पर, यशराज बेटा अब जो हुआ सो हुआ, लेकिन तू अपना खून मत जला और खाना खा ले। अरे बहुत मुंह चला रहा था वो, अब उसका बेटा भी पढ़ लिख कर आया है ना, इसीलिए इतना चौड़ा बन रहा था। और संजना, अगर वो आयुष तुझे पैसे दे रहा था तो तू उससे पैसे क्यों ले रही थी? तू उसे मना भी तो कर सकती थी ना। अरे माँ, अब आयुष इतने सालों बाद आया है और वो मेरा बचपन का दोस्त भी है, तो फिर मैं उससे बात क्यों नहीं कर सकती? नहीं, तू उससे बात बिल्कुल नहीं करेगी। तुम दोनों बचपन के दोस्त थे ना, इसीलिए तुम दोनों की दोस्ती बचपन में ही खत्म हो गई, समझी कि नहीं? पर पापा, आप और आयुष के पापा इतनी नफरत क्यों करते हो? आप दोनों भी तो इतने अच्छे दोस्त हुआ करते थे ना, तो फिर अब क्या हुआ? संजना, अब ज्यादा वकालत मत कर और चुपचाप खाना खा ले।
इस विषय पर अब इस घर में कोई बात नहीं करेगा और हमेशा की तरह हम उन लोगों के मुंह लगना तो दूर, उनकी तरफ देखेंगे भी नहीं। संजना को चुप कर दिया जाता है और अब संजना और आयुष दोनों एक दूसरे को बस खिड़की और छत से ही छुप छुप कर देखा करते हैं। और जब युविका की इस पर नजर पड़ती है तभी, आयुष क्या चल रहा है तुम्हारा? आ, कुछ भी तो नहीं भाभी, मैं तो बस यहाँ पर हवा खाने आया था। आज मेरा वर्क फ्रॉम होम है ना, इसीलिए काम करते करते थोड़ा बोर हो गया। अरे सब समझती हूँ मैं, रोज छह बजे छत पर आते हो तुम, क्योंकि तभी संजना भी छत पर आती है। अरे नहीं भाभी, ये आप क्या बोल रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं है सच में। देखो आयुष, ऐसा कुछ भी मत करना जिससे आगे जाकर तुम्हें ही तकलीफ हो। और तुम तो जानते ही हो संजना के घर वालों की और हमारे घर वालों की आपस में बिल्कुल भी नहीं बनती। बाकी समझदार को इशारा काफी है। बिल्कुल भाभी, मैं आपकी बात समझ गया। लेकिन भला ये दिल कभी कुछ समझ पाया है क्या? आयुष और संजना दोनों की भी दिलों में एक दूसरे के लिए हल्के हल्के जज्बात जागने लगते हैं। फिर एक दिन अचानक से मोहल्ले में पानी चला जाता है, जिस कारण सभी लोग पानी के जार खरीद कर लाते हैं। हे भगवान, सारे काम रुक गए हैं, अब पानी कहाँ से आएगा? अरे माँ जी, आयुष और पापा जी जार लाने गए हैं, उससे काम चल जाएगा। लो आ गए दोनों। क्या हुआ जी, आप दोनों खाली हाथ क्यों आए हो? पानी नहीं मिला क्या? अरे नहीं मीनाक्षी, सारी दुकानों में पानी के जार बिक गए हैं। हाँ माँ, और अब तो ऑनलाइन भी नहीं मिल रहा। अरे बाप रे। फिर वो लोग देखते हैं कि सामने यशराज ने एक बड़ा सा टैंकर मंगवाया है, जिससे वो दूसरों को पानी भी दे रहा होता है और खुद भी इस्तेमाल कर रहा होता है। बेचारा मेरा आयुष और उसका परिवार, पापा तो सबकी मदद कर रहे हैं, लेकिन इन लोगों की नहीं। काश मैं आयुष की कोई मदद कर पाती। <laughs> देखो तो कैसे जलन के मारे देख रहे हैं हमारे पास। अरे इनकी तो कोई हैसियत भी नहीं है टैंकर लाने की। और तो और ये लोग तो हमसे मदद भी नहीं मांग सकते, इसीलिए आप सबको पानी दीजिए जी, और इन लोगों की बहुत जलाइए। इन नालायक लोगों के साथ तो ऐसा ही होना चाहिए। ओफो माँ, कम से कम आप तो ऐसे मत बोलिए। और बार बार आप लोग हमारे पड़ोसियों की बुराई क्यों करते रहते हो? संजना, ज्यादा बकर बकर मत कर और बाकी लोगों को पानी देकर उनकी मदद कर। हम्म, इतना बुजदिल है ये यशराज। सालों पहले मैंने इसके लिए क्या कुछ नहीं किया और आज ये मुझे ये सब करके नीचा दिखा रहा है। और नहीं तो क्या। फिर एक रोज आयुष और संजना एक दूसरे को एक पार्क में मिलते हैं। अरे संजना, तुम यहाँ पर? हाँ आयुष, कैसे हो तुम? वहाँ मोहल्ले में तो कोई बात ही नहीं कर पाई। मैं ठीक हूँ संजना, तुम बताओ कैसी हो तुम और अब क्या कर रही हो? मैं अभी फैशन डिजाइनर का कोर्स कर रही हूँ, बाकी सब ठीक ही है। तुम बताओ तुम क्या कर रहे हो? इन सात सालों में मुझे तुम्हारी बहुत याद आई। मैंने भी तुम्हें बहुत याद किया संजना, और मैं अभी-अभी दिल्ली में अपनी पढ़ाई पूरी करके यहाँ पर एज अ फ्रेशर जॉब करता हूँ। टॉप की कंपनी है, बाकी भगवान की कृपा से सब अच्छा ही चल रहा है। अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है, ऐसे ही तरक्की करो। शुक्रिया संजना, तुम भी खूब तरक्की करो। शुक्रिया आयुष। वैसे संजना, तुम्हारे साथ बात करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। हम बचपन में एक दूसरे के साथ कितना खेलते थे, कितनी बार लड़ते थे और फिर दिन खत्म होने से पहले एक दूसरे को मना भी लेते थे। हाँ आयुष, वो दिन तो कुछ और ही थे। फिर हम बड़े होने लगे तो हमारे घर वालों के झगड़ों के कारण हमारी दोस्ती भी तोड़वा दी गई। ना मेरे पापा मुझे तुमसे मिलने देते हैं और ना ही तुम्हारे पापा तुम्हें मुझसे मिलने देते हैं। हाँ संजना, अब क्या कर सकते हैं। और फिर एक दिन तुम अचानक से दिल्ली चले गए अपने मामा के पास और अब लौट कर आए हो। हाँ संजना, लेकिन एक बात तो जरूर कहूंगा कि तुम बिल्कुल भी नहीं बदली, बल्कि पहले से और भी ज्यादा सुंदर हो गई हो। अरे सच में? शुक्रिया आयुष, वैसे तुम भी काफी हैंडसम हो गए हो। अच्छा सुनो ना, कुछ खाते हैं। वो देखो कुल्फी वाला, तुम्हें केसर कुल्फी बहुत पसंद है ना, चलो खाते हैं। अरे वाह, तुम्हें आज भी याद है ये बात? हाँ संजना, मैं कुछ भी नहीं भूला हूँ। फिर संजना और आयुष एक साथ कुल्फी खाते हैं और ढेर सारी बातें करते हैं। फिर संजना वहां से चली जाती है और तभी आयुष की नजर नीचे गिरी हुई कान की बाली पर जाती है। अरे ये तो संजना की बाली है। उफ्फो, संजना, संजना, फिर आयुष संजना के पीछे चला जाता है, लेकिन वो फौरन कार में बैठकर वहां से चली जाती है। अरे यार, अब ये बाली मुझे अपने पास रखनी होगी और जब अगली मुलाकात होगी तब मैं ये संजना को वापस लौटा दूंगा। उस दिन आयुष और संजना रात भर सो ही नहीं पाते और उन्हें बस एक दूसरे से की गई बातें ही याद आती हैं। सच में आज का दिन तो बहुत ही सुंदर था। आज इतने सालों बाद आयुष के साथ बात करके मानो अलग ही खुशी महसूस हो रही है। फिर अगले दिन अचानक से आयुष के घर पर पचास हजार रुपए की चोरी हो जाती है और महेंद्र काफी परेशान हो जाता है। लेकिन घर के घर में ही पैसे कहाँ जा सकते हैं, मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। जी मुझे तो ऐसे लगता है कि हमारे घर में चोरी हुई है, आप पुलिस को बुलाइए। फिर पुलिस आकर पूरे घर की तलाशी लेती है, लेकिन उन्हें पूरे घर में कहीं भी पैसे नहीं मिलते। लेकिन तभी महेंद्र की नजर उस बाली पर जाती है जो आयुष के कमरे में होती है। ये बाली, ये तो हमारे घर में कोई नहीं पहनता। ये बाली कहीं देखी देखी सी लग रही है। हाँ याद आया, ये बाली तो उस संजना की है। क्या? इसका मतलब संजना हमारे घर में आई थी और उसी ने चोरी की है। अरे नहीं पापा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आयुष आगे कुछ बोल पाता उससे पहले ही महेंद्र गुस्से में यशराज के पास जाता है और वो उसे सुनाने लगता है। क्यों रे दोगले आदमी, वैसे तो अपनी अमीरी का कितना रोब जमाता है और अपनी बेटी को मेरे घर पर पैसे चुराने भेजता है। छी, अरे लानत है तुझ जैसे घटिया बाप पर। महेंद्र, ये तू क्या बकवास कर रहा है? मेरे घर में से पूरे पचास हजार रुपए चोरी हो गए हैं और तलाशी करने पर मेरे घर में ये बाली मिली है जो कि संजना की है। देख, इसके कान में कोई बाली नहीं है, क्योंकि जब ये मेरे घर पर चोरी करने आई थी तभी वहां पर गिर गई होगी। हम्म, बेशरम लोग, खाने के दांत अलग और दिखाने के दांत अलग। नहीं महेंद्र अंकल, मैंने कोई चोरी नहीं की है और ना ही मैं आपके घर पर आई थी और मैं बिल्कुल भी नहीं जानती कि मेरी बाली आपके घर पर कैसे मिली। अबे ओ गले हुए कद्दू, पचास हजार तो मैं यूं उड़ाता हूँ और तू भी ये बात अच्छे से जानता है। अरे जितने पैसे तू एक साल में कमाता है उतने पैसे मैं यूं एक महीने में कमा लेता हूँ और मेरे इतने बुरे दिन भी नहीं आ गए हैं कि मैं तुझ जैसे गरीब के घर आकर पचास हजार रुपए की चोरी करूं। इसीलिए यहाँ से चलता बन। अमीरों के घर पर गरीब ज्यादा देर तक नहीं रुकते, वरना मेरे अमीर घर में तेरी गरीब की बदबू फैल जाएगी। यशराज, ज्यादा मत बोल वरना अच्छा नहीं होगा। अरे तू तो बस धमकियां ही दे सकता है, चल निकल अब यहाँ से, तेरी तो। फिर महेंद्र और यशराज में हाथापाई शुरू हो जाती है। तभी आयुष वहां पर आकर लड़ाई रोकता है और सबको सच्चाई बताता है। पापा, चोरी संजना ने नहीं की है, बल्कि एक चोर ने की है। पुलिस ऑफिसर ने हमारे सीसीटीवी कैमरा से फुटेज चेक की है, उसी में पता चला है ये। अरे तो फिर ये संजना की बाली हमारे घर पर कैसे आई? वो दरअसल। फिर आयुष उन लोगों को बता देता है कि संजना और वो बाहर पार्क में मिले थे और तब वहां पर संजना की बाली गिर गई थी, जिसे आयुष ने अपने पास रख लिया। और ये सुनकर यशराज और महेंद्र का खून फिर से खोल उठता है। तुझे कहा था ना मैंने, मेरी बेटी से बात मत करना, तो फिर तूने उससे बात क्यों की? अरे तो क्या तेरी बेटी में अकल नहीं थी क्या? चली जाती ना वो भी वहां से। और तू आयुष, तुझे मैंने इतना सुनाया था, लेकिन उसके बाद भी मेरी बात तेरे भेजे में नहीं बैठी क्या? अरे गलती तो तेरे ही बेटे की है। नहीं, गलती तेरी बेटी की है। अरे चुप हो जा तू, बेवकूफ कहीं का। पहले सच का पता किया कर, फिर अपनी मनहूस शक्ल लेकर मेरे दरवाजे पर आया कर। अरे शक्ल तो तेरी मनहूस है, जा आईने में जाकर देख ले एक बार। खुद को बड़ा तीसमार खान मत समझ, बड़ा आया चौधरी बनने। फिर से उन दोनों में बहस होने लगती है और संजना और आयुष उन दोनों को रोक लेते हैं। फिर बाद में यशराज और महेंद्र संजना और आयुष को खूब डांटते हैं और अब आखिरी चेतावनी देकर एक दूसरे से मिलने के लिए मना कर देते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी वो दोनों एक दूसरे को छुप छुप कर मिलते हैं और इसी बीच उन दोनों की दोस्ती प्यार में बदल जाती है। हाँ संजना, बस हमारे परिवार वालों को एक करना है, फिर उसके बाद हम दोनों भी एक हो ही जाएंगे। तुमने सही कहा आयुष, क्योंकि हम दोनों अपने परिवार वालों के आशीर्वाद के बिना शादी बिल्कुल नहीं करेंगे। हाँ संजना। अच्छा ठीक है, मैं अभी रखती हूँ, लगता है पापा मेरे कमरे की तरफ ही आ रहे हैं। Bye, love you. Love you too Sanjana, bye. और अपना ख्याल रखना। फिर कल मेरे ऑफिस के बाद हम फिर से वही मिल के पीछे मिलेंगे। हाँ पक्का मिलेंगे। फिर आयुष कॉल कट कर देता है और देखता है कि दरवाजे पर आई हुई युविका ने उसकी सारी बातें सुन ली है। मैं तो यहाँ पर तुम्हें कॉफी देने आई थी, लेकिन यहाँ पर तो कुछ और ही सुन लिया मैंने। आयुष, तुम और संजना एक दूसरे से प्यार करते हो और तुम अच्छे से जानते हो कि अगर किसी को इस बारे में पता चल गया तो कितना बड़ा तमाशा हो जाएगा। मैंने तो तुम्हें पहले भी कहा है कि ऐसा कुछ भी मत करना जिससे आगे जाकर तुम्हें ही तकलीफ हो।
तो अब मैं क्या करूं भाभी, प्यार को होने से कोई नहीं रोक पाता और मैं भी नहीं रोक पाया। अरे पर ऐसे प्यार का क्या फायदा जिसका कोई भविष्य ही ना हो। भविष्य होगा भाभी, क्योंकि मैं और संजना हमारे परिवार के बीच की यह लड़ाई खत्म करके ही रहेंगे। अरे जो लड़ाई इतने सालों में खत्म नहीं हो पाई वो अब कैसे खत्म होगी? देखो आयुष, मैं तुम्हें कह रही हूँ, मत करो उससे बात, ये प्यार तुम्हें बर्बाद कर देगा। लेकिन आयुष युविका की कोई बात नहीं मानता। फिर एक दिन, माँ क्या हुआ था महेंद्र अंकुल और पापा के बीच में? एक वक्त था जब दिन रात में उस घर में रहती थी। आप और मीनाक्षी आंटी इतनी अच्छी सहेलियां थी, हम तो बस कहने के लिए पड़ोसी थे, पर एक ही परिवार थे। फिर अचानक से क्या हुआ माँ, प्लीज बताओ ना मुझे। देख संजना, मैं तुझे वो सब कुछ नहीं बता सकती, लेकिन इतना जरूर कहूंगी कि वो लोग भरोसे के लायक बिल्कुल नहीं है। आस्तीन के सांप है सांप। लेकिन तुझे ये सब जानकर क्या करना है? हाँ? आ, अरे कुछ नहीं माँ, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी। तब तो मैं बच्ची थी ना, इसलिए मुझ में इतनी समझ नहीं थी, लेकिन अब तो मैं बड़ी हो गई हूँ ना, इसलिए आज आपसे ये सवाल किया। जो भी हो, लेकिन तू इन सब से दूर ही रह। हाँ माँ, मैं समझ गई। फिर एक रात संजना को अचानक से सर्दी जुकाम हो जाता है। तभी आयुष उसके घर के पीछे के दरवाजे से अंदर घुसकर उसके कमरे में चला जाता है और वो उसे दवाई देता है। अरे आयुष, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? अगर किसी ने तुम्हें देख लिया तो? अरे बाबा, मुझे कोई नहीं देखेगा। इस वक्त मेरे लिए तुम्हारी तबीयत ठीक होनी जरूरी है, इसीलिए मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए दवाई लेकर आया हूँ। वो दोनों आपस में बात कर रहे होते हैं। तभी संजना के कमरे के बाहर से गुजर रहा यशराज आयुष की आवाज सुन लेता है और वो दरवाजा बाहर से खोलकर अंदर आता है और वो आयुष को खूब मारने लगता है। अरे तेरी इतनी जुर्रत, तूने मेरे बेटी से प्यार करने के बारे में सोचा भी कैसे? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अरे पापा, उसे मत मारिए प्लीज पापा। उनकी ये आवाजें सुनकर महेंद्र भी वहां पर अपने बेटे को बचाने आ जाता है। यशराज, अरे तू क्यों मार रहा है मेरे बेटे को? क्या किया है इसने? तेरा बेटा मेरी बेटी से प्यार करता है। क्या? पापा, सिर्फ आयुष मुझसे प्यार नहीं करता, बल्कि मैं भी उससे प्यार करती हूँ। संजना, आयुष, तूने यह सोचा भी कैसे? अरे तुझे मैंने हजार बार कहा था कि इन लोगों से दूर रह, लेकिन तूने मेरी कोई बात नहीं सुनी। मुझे माफ कर दीजिए, लेकिन मैं और संजना एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। चुप, एकदम चुप। बहुत प्यार का बुखार है ना तुझ पर। चल तू घर चलकर तेरा सारा बुखार उतारता हूं मैं। फिर महेंद्र आयुष को घर लाकर उसे बहुत मारता है और वही दूसरी तरफ यशराज संजना को खूब सुनाता है। कान खोलकर सुन ले संजना, आज के बाद तू घर के बाहर नहीं निकलेगी, घर में ही बंद रहेगी तू। क्या? नहीं पापा, ऐसा मत कीजिए। अरे अब तो मैं यही करूंगा, बहुत पर निकल आए हैं ना तेरे, अब तो तेरे पर काटने ही पड़ेंगे। तेरा करियर गया तेल लेने, क्योंकि तूने जो गलती की है उसकी सजा भुगतनी ही होगी तुझे। इसे कमरे में बंद कर दो स्वर्णा। नहीं माँ, माँ मुझे बंद मत करो, और पापा मुझे माफ कर दीजिए, प्लीज मेरी बात सुनिए पापा। संजना को अब घर में ही बंद किया जाता है और बेचारा आयुष उसे रोज देखने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे दिखती ही नहीं। मैंने कहा था तुम्हें आयुष, लेकिन तुमने मेरी बात ही नहीं मानी। अब देखो कितनी तकलीफ हो रही है तुम्हें, कैसे हो गए हो तुम। ये प्यार तो हमें जीते जी मार देता है, इसीलिए कह रही थी कि ये सब मत करो। तो फिर मैं क्या करूं भाभी, कम से कम आप तो मुझे समझो। जो भी आ रहा है बस ज्ञान देकर ही जा रहा है। आप तो मुझसे बस दो साल बड़ी हो, तो आपको तो मुझे समझना चाहिए ना। देखो आयुष, मैं तुम्हें समझ सकती हूँ, अब जो हो गया उसे भूल जाओ। तुम्हारी और संजना की लव स्टोरी कभी पूरी नहीं हो सकती, इसीलिए इन सबको एक सपना समझकर ही भूल जाओ और जिंदगी की नए सिरे से शुरुआत करो। हाँ, मैं जानती हूँ कि ये सब इतना आसान नहीं है, लेकिन तुम्हें करना ही होगा। भाभी, इतना कहकर आयुष वापस रोने लगता है और युविका उसे सांत्वना देती है। फिर एक दिन उनके घर पर महेंद्र का एक पुराना दोस्त केशव आता है। केशव अंकल, ये तो पापा के काफी पुराने दोस्त थे, मुझे याद है। केशव अंकल, यशराज अंकल और पापा तीनों की अच्छी दोस्ती थी। अब केशव अंकल ही इकलौता जरिया है जिससे मुझे सब पता चल सकता है कि सालों पहले पापा और यशराज अंकल के बीच क्या हुआ था। फिर आयुष केशव को जब छोड़ने जाता है तभी वो उनसे सवाल पूछता है। देखो आयुष बेटा, ये बात वैसे तो मुझे तुम्हें नहीं बतानी चाहिए, पर फिर भी मैं तुम्हें जरूर बताऊंगा, क्योंकि अब तुमसे ये बात छुपाकर कोई फायदा नहीं है और तुम अब बड़े भी हो गए हो और समझदार भी। जी अंकल, कई सालों पहले की बात है, यशराज और महेंद्र दोनों पक्के दोस्त थे और उन दोनों ने साथ में अपना एक बिजनेस भी खोला हुआ था जो काफी अच्छे से चल रहा था। और फिर फिर अचानक से एक दिन यशराज को पता चला कि महेंद्र ने वकील से एक कानूनी कागजात बनवाए हैं जिनमें ये लिखा था कि अगर यशराज उन पर दस्तखत करेगा तो पूरा बिजनेस महेंद्र के नाम हो जाएगा। और तभी यशराज को बहुत गुस्सा आया। उसे लगा कि महेंद्र एक लालची इंसान है और वो उसे धोखा देने वाला है। क्या पापा ने ये सब किया? नहीं नहीं, पापा ऐसा कभी कर ही नहीं सकते। हाँ बेटा, ये बात तो मैं भी जानता हूँ। आज तक मुझे उस विजेंद्र पर ही शक है और ये चाल उसी की हो सकती है। विजेंद्र? अब ये विजेंद्र कौन है अंकल? विजेंद्र वो है जो यशराज और महेंद्र के बिजनेस से जलता था। ये तो साफ साफ समझ आता था और उसी ने ही वकील से वो कागज बनवाए होंगे और महेंद्र के पास रख दिए होंगे ताकि जब उसे यशराज देखे तो उसे यही लगे कि वो कागज महेंद्र ने बनवाए हैं। और इस तरह वो दोनों दोस्तों के बीच में फूट डालकर उसने उन दोनों को अलग कर दिया और अब उनका बिजनेस भी नहीं रहा। और इन सब के कारण विजेंद्र अपने मकसद में भी कामयाब हो गया। केशव अंकल, अब तो मुझे भी यही लग रहा है कि आपका शक सही है और मैं अब विजेंद्र का पर्दाफाश करके ही रहूंगा और दोनों दोस्तों को मिलवाकर मेरी और संजना की लव स्टोरी पूरा करके ही रहूंगा, फिर चाहे कुछ भी हो जाए। फिर आयुष बड़ी मेहनत करके विजेंद्र के घर का पता लगाता है और वो उसके पास ज्योतिष का भेष बनाकर जाता है। अरे ज्योतिष जी आप? हाँ बेटा, नमस्ते ज्योतिष जी, आयुष्मान भव। मैंने पता लगाया है कि ये आदमी बहुत अंधविश्वासी है और ज्योतिष शास्त्र में भी बहुत मानता है, इसीलिए मैं यहाँ पर एक नाटक करने आया हूँ। कहिए ज्योतिष जी, आपका यहाँ पर कैसे आना हुआ? मैं यहाँ पर तुम्हें सावधान करने आया हूँ क्योंकि आने वाले समय में तुम पर बहुत बड़ी साढ़े साती आने वाली है, जिसके बाद तुम्हारा सब कुछ तबाह हो जाएगा। व्यापार, तबीयत, घर परिवार, सब कुछ। अरे नहीं नहीं, ये सब कैसे हो सकता है? मैं बर्बाद नहीं होना चाहता, बड़ी मेहनत से किया है मैंने सब कुछ। जीवन में तुमने ऐसा कुछ कांड जरूर किया है जिससे दो लोग अलग हुए हैं या फिर किसी की भावनाओं को बहुत ठेस पहुंची है। क्या तुमने कभी किसी की प्रगति को देखकर जलन के मारे उन्हें बर्बाद करने की इच्छा जताई है क्या? और अगर किया हो तो तुम्हें उस व्यक्ति के पास जाकर अपना गुनाह कबूल करना होगा और ऐसा ही करने पर तुम्हारी साढ़े साती टल जाएगी, वरना सब कुछ खत्म हो जाएगा। क्या? लेकिन ऐसा तो मैंने सिर्फ यशराज और महेंद्र के साथ किया है, लेकिन मैं उन्हें अब कैसे बताऊं? तुम्हें उन्हें बताना ही होगा क्योंकि तुम्हारे पास अब और कोई रास्ता नहीं है। फिर उस ज्योतिष के कहने पर विजेंद्र यशराज और महेंद्र के पास जाकर उन्हें सारी सच्चाई बताता है, जिसे सुनकर वो दोनों हैरान रह जाते हैं। ये तू क्या कह रहा है विजेंद्र? इसका मतलब तूने ही वो सब किया था और खामखा मैंने अपने जिगरी दोस्त महेंद्र पर इतना बड़ा इल्जाम लगाया। तूने ये सही नहीं किया विजेंद्र, मुझे माफ कर दो। तो आखिरकार आपने अपना गुनाह कबूल ही कर दिया। <laughs> विजेंद्र अंकल, वो ज्योतिष जो आपके पास आया था वो कोई असल का ज्योतिष था ही नहीं, बल्कि भेस बदल कर मैं ही आया था आपके पास। क्या? फिर सबको आयुष अपने नाटक के बारे में बताता है और यशराज और महेंद्र विजेंद्र को थप्पड़ मारकर वहां से भगा देते हैं और आपस में अपनी दुश्मनी खत्म करके एक दूसरे के गले लगते हैं। महेंद्र, मुझे माफ कर दे मेरे भाई। नहीं यशराज, तू मुझे माफ कर दे। पापा, यशराज अंकल, अब आप दोनों के बीच सब ठीक हो ही गया है तो मेरे और संजना के बीच भी सब ठीक कर दो ना। हम दोनों एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं। हाँ बेटा, जरूर। हाँ बच्चों, और हमें माफ कर दो। हमने हमारी दुश्मनी के कारण तुम्हारे और संजना के प्यार के साथ बहुत नाइंसाफी की है, लेकिन अब और नहीं। हाँ बेटा, हमें माफ कर दो। इस तरह अंत में सब ठीक होने के बाद सभी घर वाले आयुष और संजना की शादी धूमधाम से कराते हैं और वो दोनों एक साथ खुशी से रहने लगते हैं। मयूरा की शादी समर से होती है। उसके ससुराल में ननंद आद्या, पति समर, सास हीरा और ससुर चंपक होते हैं। शादी के बाद जब मयूरा और समर की पहली रात होती है तब वो एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं कि तभी अचानक से उनके कमरे के दरवाजे पर खटखट होती है। ओफो समर, कितनी रात हो चुकी है और यहाँ पर टांग अड़ाने के लिए कौन आया होगा?
मैं देखता हूँ। फिर समर जब दरवाजा खोलता है तब वहां पर उसकी बहन आध्या होती है, जो अपना कंबल और तकिया लेकर उसके कमरे में घुसकर उनके बेड पर सो जाती है। अरे आध्या, ये क्या तरीका हुआ? अब तुम हमारे कमरे में नहीं सो सकती, तुम कोई दूसरे कमरे में सो जाओ। अब ये कमरा मेरा और मयूरा का है। नहीं समर भैया, अब आपकी शादी होने से पहले हम दोनों इसी कमरे में साथ साथ सोते थे और अब मुझे आपके बगैर बिल्कुल भी नींद नहीं आएगी, इसीलिए मैं आपके और मयूरा भाभी के बीच में ही सोऊंगी। क्या? लेकिन आध्या, अब तुम्हारे भैया की शादी मेरे साथ हो गई है तो वो मेरे साथ सोएंगे ना, और तुम किसी और कमरे में जाकर क्यों नहीं सो जाती? नहीं भाभी, मैं कहीं भी नहीं जाने वाली। अरे शादी हो गई है तो क्या हुआ, मैं तो अपने भाई के पास ही सोऊंगी। आध्या, बात को समझने की कोशिश करो। अब तुम हम दोनों के साथ इस कमरे में एक साथ नहीं रह सकती, अब तुम्हें दूसरे कमरे में रहना होगा। पर भैया, मुझे तो यहीं पर नींद आएगी। अच्छा एक काम कीजिए, मुझे अभी आप दोनों के बीच में सोने दीजिए और जब मैं सो जाऊंगी तब आप दोनों मुझे दूसरे कमरे में छोड़ देना। और भैया, मुझे वहां पर कमरे में अकेले नींद ही नहीं आ रही थी, इसीलिए मैं आपके पास चली आई। हे भगवान, क्या होगा तुम्हारा आध्या, आखिर ये क्या बचपना लगा रखा है तुमने। समर और मयूरा अब दोनों भी बहुत परेशान हो जाते हैं और आध्या वहीं पर सो जाती है, जिस कारण उन दोनों के बीच में बुरी तरह झगड़े हो जाते हैं। दरअसल आध्या अपने भाई से काफी ज्यादा प्यार करती है और उसे उसकी आदत होती है, इसीलिए अब भाई की शादी होने के बावजूद भी वो अपने भैया भाभी के बीच में आने लगती है। एक रोज घर पर एक डिलीवरी बॉय एक पार्सल लेकर आता है और वो पार्सल आध्या देख लेती है और जब वो बॉक्स खोलती है तब उसमें एक ड्रेस होता है और वो ड्रेस आध्या पहन लेती है। अरे ये क्या आध्या, तुमने ये ड्रेस क्यों पहना है? ये ड्रेस तो मैंने तुम्हारी भाभी के लिए मंगवाया था। ओ तेरी, सॉरी भाभी, लेकिन अब मैं क्या ही करती। और भैया, मुझे लगा कि आपने ये ड्रेस मेरे लिए मंगवाया है, आखिर आप मुझसे इतना प्यार जो करते हो, इसीलिए मैंने इस ड्रेस को अपना समझकर पहन लिया। अपनी ननद को उस ड्रेस में देखकर मयूरा को काफी ज्यादा गुस्सा आता है। नालायक कहीं की, अभी ससुराल में आए मुझे दो दिन भी नहीं हुए और ये मेरी बचकानी ननद, ये तो मेरे लिए आफत बनती जा रही है। आद्या, अब जरा अपनी ये बचकानी हरकतें कम कर दे। तेरे भाई की अब शादी हो चुकी है, इसीलिए उन दोनों के बीच में कबाब में हड्डी मत बन। हाँ आद्या बेटा, हमें समर ने भी बताया कि कैसे कल रात में तुमने उन दोनों को परेशान किया है। देखो बेटा, अब तेरे भाई की शादी हो चुकी है और अब तुम्हें अकेले सोने की आदत डालनी ही होगी। ओके बाबा, समझ गई मैं। अब छोड़िए ना उस बात को। और भैया आप जल्दी से मेरे फोटो खींचिए। और हाँ भाभी, अगले तीस मिनटों के लिए मैं भैया को अपने साथ बाहर ले जा रही हूँ। गार्डन में अच्छे फोटोज आएंगे ना, इसीलिए। चलिए भैया, जल्दी चलिए। मयूरा को अब धीरे धीरे आद्या की इन हरकतों पर गुस्सा आने लगता है। फिर एक दिन मयूरा समर के साथ मूवी देखने का प्लान बनाती है। तभी अचानक से आद्या वहां पर आती है और वो समर को मेले में चलने के लिए पीछे पड़ जाती है। नहीं आद्या, मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता, मुझे तुम्हारी भाभी के साथ मूवी देखने जाना है। नहीं भैया, मूवी तो बाद में भी देख सकते हो आप दोनों, लेकिन आज मेले का आखिरी दिन है, प्लीज चलो ना मेरे साथ भैया। आपने प्रॉमिस भी किया था मुझे कि जब भी मेला लगेगा तब आप मुझे ले चलोगे, तो अब आप अपने प्रॉमिस से मुकर नहीं सकते भैया। अरे नासपिटी, तुझे समझ नहीं आती क्या एक बात? जब देखो तब अपने भैया का सिर खाती रहती है। अब उसे और उसकी लुगाई को जाने दे एक साथ में। तेरा क्या लगा रहता है बार बार, आखिर क्यों उसके पीछे पड़ी रहती है? हाँ बेटा, अब वो तेरा भैया होने के साथ साथ तेरी भाभी का पति भी है, और ये बात तू मत भूल। लेकिन माँ पापा, आज मेले का आखिरी दिन है और मुझे वहां पर घूमना है, इसीलिए मुझे भैया के साथ जाना है। लेकिन आद्या, अब तुम कोई छोटी बच्ची थोड़ी ना हो जो हर वक्त बस तुम्हें अपने भैया की ही जरूरत पड़े। तुम अकेली भी तो जा सकती हो या फिर अपने दोस्तों के साथ जाओ। अरे हर बार तुम्हें हम दोनों के बीच में आना जरूरी है क्या? देखिए भाभी, आप मेरे और भैया के बीच में मत बोलिए। आद्या, वो तुम्हारी भाभी है, उससे तमीज से बात करो, और तुम अपने भाभी से इस तरह से बात नहीं कर सकती। सॉरी भैया, लेकिन आप भी तो देखो ना कि वो किस तरह से बात कर रही है। देखिए भैया, आज मेले का आखिरी दिन है और अगर आप मेरे साथ मेले में नहीं चले तो मैं आप पर बहुत गुस्सा हो जाऊंगी और आपसे कभी बात नहीं करूंगी। फिर देख लेना, आप तो अच्छी तरह से जानते हो मेरे गुस्से के बारे में। आध्या अपनी जिद पर अड़ जाती है और समर को ना चाहते हुए भी उसे लेकर मेले में जाना ही पड़ता है। पर उन दोनों को साथ में देखकर मयूरा गुस्से से लाल हो जाती है। फिर जब समर मेले से वापस आ जाता है तभी मयूरा सो रही होती है। अरे मयूरा, आज तुम इतनी जल्दी कैसे सो रही हो? मुझसे बात नहीं करोगी क्या? अरे क्या करूँ तुमसे बात और कब करूँ? तुम्हें अपनी बहन से फुर्सत मिलेगी तब ना। अरे जब से इस घर में आई हूँ तुम्हारी बहन तो हमारी शादी की दुश्मन बनी बैठी है। घर में हो या बाहर हो, वो तो हमें कहीं भी साथ में रहने नहीं देती। I am sorry Mayura, लेकिन अब मैं भी क्या करूं? मैं तो हर बार उसे समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ, लेकिन वो तो किसी की बात ही नहीं सुनती। ये सारी तुम्हारी ही गलती है समर। अरे तुमने ही उसे इतना सर पर चढ़ा कर रखा है, इसीलिए वो इतने ज्यादा नखरे करती है। हाँ मयूरा, शायद तुम सही कह रही हो, लेकिन अब से मैं उससे थोड़ा थोड़ा दूर ही रहूंगा, क्योंकि वो मुझे लेकर काफी ज्यादा पॉजेसिव है और उसे आगे जाकर इस बात की बहुत तकलीफ हो सकती है। इसीलिए मुझे अभी से उसे अकेले रहना सिखाना होगा। जो करना है करो, बस मुझे उसकी बच्चों वाली हरकतें नहीं देखनी है। उसे देखकर मैं तो बहुत परेशान हो जाती हूँ। बुरा मत मानना, लेकिन सच में समर, कभी-कभी तो ऐसा लगता है जैसे कि वो मेरी सौतन बनते जा रही है। अब आध्या के कारण मयूरा और समर में तनाव बढ़ने लगता है। एक दिन मयूरा और समर आध्या को बिना बताए हनीमून मनाने के लिए महाबलेश्वर चले जाती है और जब आध्या को इस बारे में पता चलता है वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है। क्या भैया ने मेरे साथ कितना बड़ा धोखा किया है। वो सिर्फ भाभी को लेकर गए महाबलेश्वर। उन्हें पता है कि वो जगह मुझे कितनी पसंद है, लेकिन उसके बावजूद भी वो मुझे लेकर नहीं गए। ये उन्होंने अच्छा नहीं किया, बिल्कुल अच्छा नहीं किया। बस कर आद्या, बहुत हो गई तेरी ये नौटंकी। अरे वो दोनों अब मियाँ बीवी है, उन्हें उनका समय मिलना चाहिए ना। और तेरी अकल क्या घुटनों में है क्या, जो बार बार उनके पीछे पीछे चली जाती है? और नहीं तो क्या। अरे जब वो दोनों यहाँ पर रहते हैं तभी ये उन दोनों को एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ती। फिर भी वो दोनों बेचारे तुझे इतना प्यार और स्नेह देता है, उसका ज्यादा फायदा मत उठा। अरे उसकी जगह पर कोई और होता ना तो तुझे वहीं पर दो थप्पड़ लगा देता। मैं कोई फायदा नहीं उठा रही, वो मेरा भाई है और मेरा उन पर पूरा हक है। अब इस घर में तो मुझे किसी से कोई बात ही नहीं करनी और मैं खाना भी नहीं खाऊंगी। आप सभी लोग बहुत बुरे हो। अरे जा जा, ये ड्रामेबाजी अपने पास ही रख। अभी आधे घंटे बाद बाहर से एक बड़ा वाला पिज्जा मंगवाएगी, भुक्कड़ कहीं की। अरे जब तुझे किसी से प्यार हो जाएगा ना, तब तुझे समझ आएगा कि दो प्यार करने वालों के बीच में उनका अपना वक्त कितना जरूरी होता है। वो अंग्रेजी में कहते हैं ना, पिराई पिराइवेसी, उसे प्राइवेसी कहते हैं पापा। हम्म, इतना कहकर आध्या अपने कमरे में रूठ कर चली जाती है। जब उसके भैया भाभी हनीमून से वापस आते हैं तब वो उनसे कोई बात ही नहीं करती और वो कॉलेज में भी दुखी दुखी रहने लगती है। और उस दौरान उसकी दोस्ती उनके कॉलेज में आए नए स्टूडेंट राहुल से होती है। आद्या और राहुल दोनों की अच्छी खासी दोस्ती होने लगती है। ये लो आद्या, तुम्हारे लिए मैंने ये बनपा और चाय लाई है, अब तुम्हें उठकर जाने की कोई जरूरत नहीं है। Thank you so much Rahul. You are most welcome Aadya. अच्छा मैं ये कह रहा था कि शहर में नया रूफटॉप रेस्टोरेंट खुला है, हम सभी लोग वहां पर चले क्या? सच में यार, वहां से पूरे मुंबई शहर का नजारा काफी सुंदर दिखता है। हाँ राहुल, क्यों नहीं, मुझे तो रूफटॉप वाले रेस्टोरेंट काफी ज्यादा पसंद है। वहां पर लाइव म्यूजिक भी बजता होगा और उसमें वो रोमांटिक सॉन्ग्स, हाय सोने पे सुहागा। ठीक है फिर मैं केशव, ऋचा, सुनील और सिमरन को भी बोल देता हूँ। अरे नहीं राहुल, ये तुम क्या बोल रहे हो? मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहती कि हम दोनों के बीच में कोई तीसरा आए। वहां पर बस हम दोनों ही जाएंगे। लेकिन क्यों आध्या, देखो राहुल, अब हम दोनों एक दूसरे के करीब आने लगे हैं और हम दोनों के बीच में जो भी है वो दोस्ती से बढ़कर ही है। इसीलिए बाकी दोस्तों को बुलाकर मैं हमारा ये क्वालिटी टाइम खराब नहीं करना चाहती। अच्छा, तो तुम्हें क्वालिटी टाइम का मतलब भी पता है। आखिर तुम समझने ही लगी हो कि क्वालिटी टाइम कितना कीमती होता है। हम्म, क्या मतलब? मेरे कहने का मतलब ये है कि जब तुम अपने भैया भाभी के बीच में जा जाकर उनका प्राइवेट टाइम खराब करती होगी तब उन्हें कैसा फील होता होगा। अरे उन्होंने तो तुम्हारी सारी हरकतें सहन कर ली और तुम उनसे ही रूठी बैठी हो। ये तुम बहुत गलत कर रही हो। हाँ राहुल, शायद तुम सही कह रहे हो। मैंने इसके बारे में कभी सोचा ही नहीं, लेकिन आज मुझे समझ आ रहा है कि दो लोगों के बीच में अगर कोई तीसरा आदमी आ जाए तो उन्हें कैसा महसूस होता है। मैं आज ही घर जाकर भैया और भाभी से माफी मांगूंगी और उन दोनों से भी प्यार से बातें करूंगी। फिर आद्या घर जाकर मयूरा और समर से माफी मांगती है। भैया भाभी, मुझे माफ कर दीजिए, मैं बहुत गलत थी, लेकिन अब मुझे समझ आ गया है कि एक कपल के लिए उनका अपना टाइम कितना इम्पोर्टेंट होता है और उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। मैंने आप दोनों का बहुत दिल दुखाया है, बहुत सर दर्द दिया है आप दोनों को। सच में भाभी, उन सभी के लिए सॉरी। कोई बात नहीं आद्या, हमें खुशी इस बात की है कि तुम्हें धीरे धीरे सब समझ आ रहा है। अरे ऐसी ही समझदार बनो और हर रिश्ते को प्यार से संभालो आद्या। तुम्हारे लिए मयूरा और मैं हमेशा खड़े हैं, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। I know भैया, आप दोनों मुझसे कितना प्यार करते हो, पर हम सभी को हर रिश्ते में एक डिस्टेंस बनाकर रखना चाहिए ताकि कोई रिश्ता खराब ना हो और मजबूत रहे। और इस तरह अंत में आद्या को समय के साथ साथ सब समझ आता है और वो अपने भैया और भाभी के बीच में टांग अड़ाना बंद कर देती है, जिसके बाद वो दोनों सुकून से अपनी लव लाइफ जीते हैं।